ओम शांति। आज जिस टॉपिक पर आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप भगवान से बात करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ये संभव है। कैसे, इसके बारे में आपको बताएंगे। हम भक्ति मार्ग में क्या करते हैं, भगवान से प्रे करते हैं, भगवान से इच्छा करते हैं, कामना करते हैं। तो हम भगवान को बता देते हैं, भगवान ये इच्छा मेरी पूरी कर दो। तो उस भक्ति मार्ग में भगवान से हमारा कम्युनिकेशन वन वे कम्युनिकेशन होता है। हम भगवान को बता देते हैं, लेकिन भगवान का रिप्लाई हमें नहीं आता। यहाँ पर जो आपको बताने जा रहे हैं वो है कि हम भगवान से बात करना, मतलब हम भगवान से बात करना मतलब हम उससे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं और उसका आंसर भी ले सकते हैं। अब कैसे, इसको हम जानेंगे कि पहले उसके लिए जानना क्या ज़रूरी है कि मैं भगवान से बात करूंगी तो उसका तरीका क्या है। देखिए, अगर सपोज़ फॉर एग्जांपल हमारा प्राइम प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, उनसे कौन से लोग मिल सकते हैं? जो उनके लेवल के लोग होंगे वही मिलेंगे ना, सभी तो नहीं मिल सकते। हम भगवान से मिलने की बात कर रहे हैं तो हमें भी भगवान के लेवल तक पहुंचना होगा या भगवान के स्वरूप में आना होगा। एक तो ये तरीका है कि उसके जैसा हम बने तो अब हम उसके आमने सामने बैठेंगे। दूसरा तरीका है या भगवान मेरे जैसा बनकर आके मेरे सामने बैठ जाए, तब हमने सामने हम बात कर सकते हैं। तो मेरे जैसा बनकर वो आए और बात करे, ये भी होता है, लेकिन इसको एक्सप्लेन करने के लिए ज़्यादा समय चाहिए। दूसरा तरीका है जो भगवान जैसा है हम वैसा बनकर उसके सामने बैठें और वो हमारे सामने बैठे और हम बात करें, तो बात होती है ना। इसी तरह से ही कम्युनिकेशन होता है, बातचीत होती है। अब भगवान को आप देखिए, हम भगवान को ऊपर दृष्टि में देखते हैं, चाहे किसी भी धर्म में देखिए, अल्लाह वो भी ऊपर ही दृष्टि करते हैं कि अल्लाह कहीं ऊपर है। हम भी भगवान को कि वो कहीं ऊपर ऊंचे स्थान पर है। और भी सिख में भी देखिए, वो भी ऊपर उंगली करते हैं, सबका मालिक एक। तो सबकी ये सब अंदर से जानते हैं कि वो कहीं ऊपर ऊंचे ते ऊंचे स्थान पर है। अब साइंटिफिकली आप देखिए, ऊंचे से ऊंचे स्थान मतलब सबसे ऊंचे स्थान जो होगा वहाँ कौन कौन रह सकता है? हाइट पर कौन सी चीज जाती है? जो लाइट होती है, जो हल्की होती है। और भगवान तो सबसे ऊंचे स्थान पर बैठा है, तो वो कितना लाइट होगा, कितना हल्का होगा, इससे आप अंदाजा लगा सकते हो। तो भगवान का जो स्वरूप है, सिख में भी क्या कहते हैं, एक ओमकार निराकार, कि वो निराकार है। और मुस्लिम्स में भी परमात्मा को, अल्लाह को कहते हैं वो एक नूर है, मतलब वो एक लाइट है। नूर माने लॉ, लाइट। और हम भी शिवलिंग के रूप में उसको याद करते हैं। तो इसका ये तो स्पष्ट हो गया कि वो देहधारी नहीं है, उसका अपना शरीर नहीं है और वो सबसे ऊंचे ते ऊंचे स्थान का रहने वाला है। तो सबसे ऊंचे ते उस धरती से, आसमान से भी ऊपर और भी ऊपर उसका रहने का स्थान है। तो जो सबसे लाइटेस्ट चीज होगी, सबसे हल्की चीज होगी, वही वहाँ रह सकती है इतनी ऊंचाई पर। तो वो एक उसका स्वरूप क्या है, वो स्वरूप परमात्मा ने खुद बताया। बच्चे, तुम शिवलिंग के रूप में मेरी पूजा करते हो, मैं शिव हूँ। शिव ही भगवान है, अल्लाह है, खुदा है, गॉड है, हम उसको अनेक नाम से जानते हैं। वो शिव है। शिव माने कल्याणकारी, और वो बहुत लाइट है, वो एक पॉइंट ऑफ लाइट, चमकता हुआ सितारा है, लाइटेस्ट। इसीलिए वो सबसे ऊंचे स्थान पर रहता है और वो परमात्मा सर्वशक्तिवान है। और हम बच्चे, वो क्या कहता है, हम उसको कहते हैं गॉड फादर। तो वो सबसे ऊंचे स्थान पर है और हम यहाँ शरीर में हैं। तो आपको एक एग्जाम्पल बताते हैं, जैसे समझाने के लिए। देखिए, हाथी का बच्चा कैसा होता है? हाथी जैसा होता है ना। और शेर का बच्चा कैसा होता है? शेर जैसा। मनुष्य का बच्चा कैसा होता है? मनुष्य जैसा। तो परमात्मा का बच्चा कैसा होगा? परमात्मा जैसा ही होगा ना। तो परमात्मा सबसे लाइट है, लाइटेस्ट, लेकिन सर्वशक्तिवान है। उसके लिए कहा जाता है वो अजर अमर अविनाशी है। तो परमात्मा क्या है? सबसे लाइट, निराकार, सर्वशक्तिवान। तो उसका बच्चा कैसा होगा?
डेफिनेटली उसके जैसा ही होगा। पर हम क्या कहते हैं, हम गॉड फादर, मतलब हम उसके बच्चे हैं, वो हमारा पिता है, तो हम भी उसके जैसे ही होने चाहिए ना। तो वो लाइट है, हम लाइट, तो हम भी लाइट होने चाहिए। हमारा रूप भी निराकार होना चाहिए और हम भी शक्तिशाली होने चाहिए और मैं भी अजर अमर अविनाशी होनी चाहिए। लेकिन ये शरीर, ये देह तो विनाशी है, तो it means कि मैं ये देह नहीं हूँ, मैं भी उसके समान हूँ, उसके जैसी हूँ, क्योंकि वो मेरा फादर है। तो जैसा फादर वैसे उसके बच्चे। तो फिर मैं कैसी हूँ? ये देह तो मैं नहीं हूँ, क्योंकि ये तो विनाशी है। मेरा पिता अजर है, अमर है, अविनाशी है, तो डेफिनेटली मैं भी उसके जैसी अजर अमर अविनाशी एक शक्ति हूँ और वो भी निराकार है, मैं भी निराकार हूँ। वो उसको हम इन दो नेत्रों से नहीं देख सकते, तो मैं भी उतनी ही सूक्ष्म, अति सूक्ष्म शक्ति हूँ जिसको नेत्रों से नहीं देखा जा सकता। इन दो नेत्रों से हम किन चीजों को नहीं देख सकते, आप सोचिए, किन चीजों को हम इन दो नेत्रों से नहीं देख पाते। देखिए, आत्मा, हमारे शरीर में आत्मा है, ये हम सभी जानते हैं और हम महसूस करते हैं, स्वीकार करते हैं। तो आत्मा जब शरीर से निकलती है, क्या किसी ने आत्मा को देखा? आज तक कभी नहीं देखा। वैज्ञानिकों ने भी बहुत प्रयत्न किया आत्मा को देखने का, लेकिन कोई नहीं देख पाया। तो आत्मा भी अति सूक्ष्म है और आत्मा कभी विनाश नहीं होती। वो एक शरीर से निकलकर दूसरे शरीर में प्रवेश कर लेती है। तो क्योंकि वो भी अविनाशी है, अजर अमर है। तो मैं कौन हूँ, थोड़ा थोड़ा आप समझने की कोशिश करें। आत्मा भी निराकार, परमात्मा भी निराकार, आत्मा भी अति सूक्ष्म, परमात्मा भी अति सूक्ष्म, परमात्मा भी अमर और आत्मा भी अमर। आत्मा कभी मरती नहीं है, वो एक देह से निकल दूसरे देह में प्रवेश करती है। तो परमात्मा का बच्चा कौन हुआ? ये शरीर मैं या आत्मा?
क्योंकि वो पिता है। पिता जैसा होगा वैसे ही उसका बच्चा होगा। तो पिता जब निराकार ज्योति बिंदु अमर है तो उसका बच्चा भी निराकार ज्योति बिंदु अमर शक्ति होगा। तो मैं उसका बच्चा हूँ, तो मैं कौन हो गई? मेरी रियल आइडेंटिटी क्या हो गई? मैं ये देह नहीं हूँ, मेरा नाम प्रतिभा है, इस देह का नाम प्रतिभा है। मैं ये प्रतिभा, मैं परमात्मा का बच्चा नहीं हूँ। इस देह के अंदर भ्रकुटी के मध्य यहाँ पर आत्मा का निवास स्थान है। वहाँ दो ग्लैंड्स होती हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड्स और हाइपोथैलेमस ग्लैंड्स। इन ग्लैंड्स के बीच में आत्मा का निवास स्थान है और वो भी हम इन नेत्रों से उसको नहीं देख पाते, सिर्फ महसूस करते हैं। तो आत्मा और परमात्मा दोनों एक जैसे हैं। परमात्मा पिता हुआ और आत्मा उसका बच्चा। तो मैं कौन? मैं एक आत्मा हूँ जो इस देह में विराजमान है और आत्मा का स्थान यहाँ भ्रकुटी के बीच में है। तो अब आपको पता लगा कि परमात्मा जैसा है वैसे ही उसका बच्चा। मतलब हम कौन हैं? हम आत्माएं हैं और ये देह आत्मा का घर है। हर एक को रहने के लिए घर चाहिए। वो हम भी अपने किसी घर से आए हैं, सभी का अपना अपना घर है, तो आत्मा को रहने के लिए भी घर चाहिए। तो ये जो देह है ये आत्मा का घर है। तो मैं कौन हूँ? मैं एक अजर अमर अविनाशी शक्ति हूँ जिसको आत्मा कहते हैं, और वो इस घर इस देह में विराजमान है और मैं आत्मा परमात्मा निराकार का बच्चा हूँ। तो अब दोनों का कम्युनिकेशन पॉसिबल है। मैं भी पॉइंट ऑफ लाइट, वो भी पॉइंट ऑफ लाइट, वो भी एक सुप्रीम पावर, मैं भी एक शक्ति। क्योंकि जब तक आत्मा इस देह में है सारे अंग कार्य करते हैं। आत्मा ही इस देह को चलाने वाली शक्ति है, तो वो ड्राइवर है इस देह का। तो ये भी शक्ति हुई और परमात्मा भी एक सुप्रीम पावर है। तो मैं शक्ति, मैं आत्मा शक्ति, उस परमात्मा सुप्रीम शक्ति का बच्चा हूँ। ये हमारी राइट डेफिनेशन हो गई। तो अब दोनों मोड्स एक जैसे हो गए, परमात्मा भी निराकार पॉइंट ऑफ लाइट और मैं आत्मा भी पॉइंट ऑफ लाइट। तो जब मैं अपने आत्मिक स्वरूप में पॉइंट ऑफ लाइट स्वरूप में अपने को स्थित करूंगी और परमात्मा पिता को याद करूंगी, उस निराकार शक्ति को याद में बैठ जाऊंगी, तो।
मैं उसके साथ मेरा लिंक जुड़ जाएगा। आत्मा रूप में मैं परमात्मा को याद करती हूँ तो मैं उसके साथ कनेक्टेड रहती हूँ। उस समय मैं जो भी संकल्प क्रिएट करूँगी, जो भी सोचूंगी, वो मेरा हर संकल्प परमात्मा तक पहुँचेगा। तो उस स्थिति में स्थित होकर आप जो भी प्रश्न परमात्मा से, अपने पिता से करना चाहें, वो वहाँ तक डायरेक्ट पहुँचेगा और उसका उत्तर भी आपके पास आएगा। ये राजयोग मेडिटेशन है जिसमें हम अपने स्वयं की पहचान करते हैं और परमात्मा की राइट पहचान देते हैं। और कैसे हम दोनों कनेक्ट होते हैं, आत्मा परमात्मा से कनेक्ट होती है, ये हम जानते हैं और प्रैक्टिस कराते हैं। तो जब मैं आत्मा पॉइंट ऑफ लाइट, परमात्मा point of light, supreme power को याद करती हूँ, तो मैं आत्मा भी एक एनर्जी है और परमात्मा भी एक सुप्रीम एनर्जी है, तो एनर्जी तो फ्लो करती है। तो हमारा थॉट, हमारा क्वेश्चन, हमारी प्रॉब्लम, उस स्थिति में हम जो भी उसको बोलेंगे वो उन तक पहुंचेगा और उसका सॉल्यूशन परमात्मा से हमारे पास आएगा। ये है कम्युनिकेशन का तरीका जो राजयोग मेडिटेशन हम brahmakumaris इसमें इसका नाम हमने रखा है राजयोग मेडिटेशन, जिसमें मैं स्वयं की पहचान, मेरी राइट आइडेंटिटी क्या है, वो जो मैं भूल गई थी वो हम पहचान कराते हैं। अपने को भी सत्य स्वरूप में जानना ज़रूरी है और परमात्मा के भी सत्य स्वरूप को जानना ज़रूरी है। जब हम दोनों इस स्थिति में स्थित हो जाते हैं तो हम दोनों कनेक्ट हो जाते हैं और हमारा कम्युनिकेशन सेट हो जाता है। ये है परमात्मा को याद करने का तरीका। इसकी प्रैक्टिस हम कराते हैं राजयोग मेडिटेशन के द्वारा। ओम शांति।